नई गेंदाज पूछेगी कुछ कठिन सवाल लेकिन इन सवालों का जवाब चाहिए सलामी जोड़ी ऐसा खेले कि सब इनको सलाम फोके फिल्डर की अच्छी एफ़र और बढ़िया थोगा इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात फिल्डर की अच्छी एफ़र और बढ़िया थोगा विक सिंगल पारी की शुरुवात अच्छे अंदाज में सटी गेंड, डॉट गेंड थोड़ा नाजुक हातों से खेला ओन साइड की दिशार में और कितना आसान बना देते हैं ये बैटन का फील्डरों गेंदबास का अच्छा तालमेल बढ़िया थो अब यहां तो भगने की भी जरूरत नहीं है इस गेंड के साथ बनले बास को किया चारों खाने चित डॉट बॉल के साथ उवर हुआ समा लेक्स्पिनर के हाथ में है गेंड क्या फ़सा पाएंगे बैक्समिन को बॉल को ध्यान से देख बढ़िया स्वीप का किया एग्जिक्यूशन अंडर्स्टैंडिंग तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गति करारा स्वीप शॉट फील्डर का बढ़िया थ्रो एक दंस्टंस के उपर इसे कहते हैं बढ़िया फील्डिंग बल्लेबाज एक एक रन के लिए तरस रहे हैं बल्लेबाज को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंदबाज की वंडर्फुल स्पेर चतुराई भरा मिश्रन गेंदबाज को फिर नहीं मिला रूम खामोश वो हैं और स्कोर बोर्ड भी बल्लेबाज जाबाज हुआई फायर चार रहे हैं बोलर को अलविदा कहा है चौके के साथ बल्लेबाजी टीम के लिए एक बढ़िया हुआ अपने पेस और अग्रेशन के लिए जाने जाते हैं ये गेंदबाज लेकिन क्या आज विकेट चटका सकते हैं अपने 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 आज विए टार आज जाने जाने फिल्डरों के इदबाज का अछा ताल मेल बढ़िया थरोग अच्छा तालमेल बढ़िया थ्रोग अच्छा धा और आप बल्ले बाज होगे तो होगी फाइन खेला इस पैडल सीप शॉट को मिलेंगे रांस फील्डर का बढ़िया थो एक तॉंस तॉंस के ऊपर बढ़िया फुट वर्क गलाईयों की कलाकारी फ्लेक फील्डर की अच्छी है फ़र और बढ़िया थूरी अच्छा शॉट अच्छी जज्च्मेंट दो रंका इसाफा को मिली यह जो बन रहा है था थी इससे पहले थोड़ा सा हिले थोड़ा सा दूले और गेंद को लेक्साइड की तरफ जीदे को पीचे छोड़ दे इतनी तेज भागा यह बल्ले बाज है बल्ले बाज पर तो प्र लेक्समिलर के हाथ में है गेंड क्या भासा पाएंगे बैट मेंट को अच्छा नाजुक हाथों से खेला ओन साइड की दिशा में और कितना असान बना फीलर की अच्छी है और बड़ी अथ्रू भी फील्डर का पढ़िया थ्रो एक टंस टंस के उपर पांचों उंगलिया मिलके बन जाती है मुर्थी और यही काम कर रही है यह टीम फील्डर के लिए है तयार फील्डिंग में है पूरे जाबास बड़ी आगे कोई रन नहीं फील्डरों गेंदमास का अच्छा ताल मेल बड़ी आध्रू हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं थिया बड़ी आर रनिंग बड़ी आध्रू फील्डर का बड़िया थ्रो एक टंस टंस के उपर बूल बूल से गागर भड़ता है सिंगल के साथ रनों में इजाफा कोई किसमा तेज गेंदमास है ये अब देखना ये है कि क्या साथ में थोड़ी सूरिंग भी कर सकते हैं सबका बड़िया प्रदर्शन फील्डर ये 24 कैरट खरा सोना है सही ठिकाने पर गेर बल्ले बास खामोश इसे कहते हैं खालिस लॉग विड़ियर के ऊपर से चौक्य के साथ की है शुरुआत इसे कहते हैं खालिस लॉग विड़िया प्रदर्शन फील्डर की अच्छी एफोग और बड़ी अथोग है जाओ जाओ जिए लॉग श्ट्रक और ये गई चान के पाथ लूबोर यह तो थोड़ी सी खराब सी के लूबोर इशारा मिलेगी फ्री हेट बोलर का नुकसान बल्लेबास का फायदा अमपाया ने सिगनल की है फ्री हेट इसे कहते हैं खालिस लॉब मिल्ड विकेट के ऊपर से बहुत आशारा के साथ गेंदवास को नहीं किया है फॉलो निराज है कप्तान ओवर की आफ़ी गेंदे कर गई है चौका जब जब विकेट की हो तलाज तो गेंद थमा दीजी अपने नेक स्पिनर को पल्ले बाजी की टेक्सबुक नहीं लिख रहे हैं ये जनाब अविश्कार किया है नया शॉट थिर्टी से फागना होगा अगर जीवित रहना चांग है तो याव करार दिया है अम्पार को बिलकुछ नहीं है अम्पार के इस डिसीजन से तो चल पड़े हैं तीसरे अम्पार की तरह से अम्पार के डिसीजन को रिव्यू करने का किया है फैस्ता अपील को नकार दिया है अम्पार ने डॉट आउट करार दिया है सटी गें डॉट गें ऑन सैट की दिशा में फ्लिक किया रन बटोरे स्वच भारत अभियान का ब्रेंड अम्पार बना दीजिये इनको क्या स्वीप करते हैं यह बढ़िया जच्च्मेंट तेस रनिंग बढ़िया रन बटोर आप बल्ले बाज ओने स्वच भारत अभियान का ब्रेंड अम्पार बना दीजिये इनको क्या स्वीप करते हैं यह फूर्थी से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो करारा स्वीप शॉट फिल्लर की अच्छी एफ और बढ़िया थोग आखरी गें एक रन बुवर समांग कप्तान ने वीडियम पेसर को गुलाया है अटैक बार को अगरा नाजुक हातों से खेला ओन साइट की तिशा में और कितना असान बना देते हैं यह बैटिंग को हाँ और ना में टाइम पेस्ट नहीं दिया और बढ़िया अगराने वीडियम पेसर अमपायर ने दिया आउट का इशारा बल्ले बास की पारी हुई समांग और इस सिनिंग की पहली विकेट गेदबास के ना अब आया है वो बल्ले बास जो तीन को ले जा सकता है जीत के पार अलका सा शफल किया और गेंद को लेक साइट पे भेजा यह चौका नहीं संदेश है चौके से की शुरुवात है हड़िया फुटवर्क कलाईयों की कलाकारी ग्लोरियस ट्रोक जबर्दस शॉर्ट टाउन दग्राउन देखर जाएगा चौका तर्शकों को भी ऐसास हो गया है कि शायद चौकों की हैट्रिक देखने को मिलेगी गोशिश तो भर्सक किया गेदबाज ने लेकिन बल्लेबाज के सामने एक नहीं चल गी चौकों की छड़ी लगा दी यहाँ पर कवर और मिडॉफ के पीच में से ये घूप सूरत ऑफ ड्राइव फील्डर का बढ़िया थ्रोह एक तंस तंस के उपर अनसाइट की दिशा में फ्लिक किया रन बटोरें चलिए देखते हैं कि अपने आखरी स्पेल में क्या कार्णावा करते हैं ये गेद्बास अंडरस्टैंडिक तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की कति अंडर की अच्छी एक पर अंपरिया थी फील्डरों के इद्बास का च्छा ताल मेल बड़ी आत्रों हो इसे कहते हैं खालिस लॉग विड़ी के ऊपर से बढ़िया शक्त हाथ इराश है फील्डर क्योंकि मौका था छिट अगया इंके हाथ से इस बॉल को रोपना मुश्किली नहीं नामुकिन है मेरे दोस्त इसे कहते हैं खालिस लॉग मिड़ी के ऊपर से बढ़िया शक्त फील्डर का बढ़िया थो एक तंस तंस के ऊपर पल्ले बाजी टीम के लिए बढ़िया होगा था के लिए जन ऊपको बालिसे बढ़िया होगा कर आटना है मेरे भी आपकिन इस बाब बाल्ज सегस्कार छिए कर दोस्तित्क रश्कर, एक मौके बढ़िया होगा क्तित्र मौके और उत्र, इस बढ़िया होगा होगा कर इस您eous अगरिया होगा ख़जब की ख़दरनाग गेल पल्ले बास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश कुछ गेंदो को छेड़ने में नहीं चोड़ने में ही होती है भलाए समझते हैं बल्ले बास चतुराई से की है गेंद बाजी बल्ले बास को रखा है खामोश इक और दॉट गेंद कि असला लगा जैसे केंद काया भी हो गई हो क्योंकि बल्ले से तो